बर्तमान सरकार को दोस्र छुलो दल नेकापा माववादी केन्रली सरकार मा सब हागी हुने बाकी मंत्री को लिस्ट तयार पारे को थियो तरा मंत्री परिशत विस्तार मा धिलाए हुदा मंत्री हुने नाम मा तिहापनी चल खिल भायो देपी दोस्र पटक को मंत्री परिशत विस्तार को क्रम मा माववादी बाट मंत्री बने का मद्य गिरी राजमडी पोख्रेल मात्र दोहरी एका शन। बाकी पात जना पने मंत्री का रुपमा नया अनुहार हुन। को हुन माववादी बाट मंत्री बने का। गिरिराजमरी पोख्रेल, स्वास्थे मंत्रीको जिम्यवारी पायेका गिरिराजमरी पोख्रेल एसागी तीन पचक मंत्री बनी सकेका छन। पोख्रेल एसागी दुई पचक स्वास्थे मंत्री बनी सकेका हुन। एक पचक उन्ही स्विक्षिया मंत्री भाये। एक अताक्येंद्र बाट माववादी मा आयका पोखरेल 2060 सालमा बनेको अंतरीम सरकार मा पखिलो पँटक स्वास्ति मंत्री बने का दिये यसते失 hazard दिये 2025 बढ़सों मा प्रचंदा पखिलो पजच परधानमंत्रीकें बने पोख्रेल स्वास्थे मंत्री नेग बनी, उनीक केपीओली नेतरित्तो को सर्कार्मा स्थिक्ष्या मंत्री भाए उनले 12 बर्स भमिगत जीवान बितायका शान। बस्मित ले नेपाल कम्निस्ट आंदुलन्ड जनकांती का अईतिहांसिक दस्तावी शरू समिधान निर्मार्मा जनस्वाभागिता नामक दुई पुस्तक समित लेखेका शान। बस्मित हाल माववादी का प्रमोख सचेतक बानी हुन। महेंदर बहादुर सही उर्जा मंत्री को जीमेवारी पायका महेंदर बहादुर सही जनमुक्ती सेना का पुर्व कमांडर हुन। जने उद्ध को बेला उनले जनमुक्ती सेना को छार सात नमर डिविजन को कमांडर समाहली का थिये। पहिलोपटक मंत्री बने का साही कालिकोट बाट प्रतक्षिया निर्वाचिप्त सामसद हुन। साही लोकमान सिंग कार के भुद्ध महा अभियक को प्रस्ताव समसद मा दर्ता पसी चर्चा मा आयका थिये। त्यों महा अभियक को प्रस्तावक साही थिये। आसा कोईराला महिलालाई नाई महिला तथा वालवाली का मंत्री बनाईने प्रमपराकारुपमा यो जिमेवारी आसा कोईराला निपाय कीशन। प्रतक्षे निर्वाचित मंदल एक नमर प्रदेश मा माववदी का रामरे नेता माया शर। पक्रिलो पचक मंत्री बने का मंदल आम नागरिकले महसुस गर्ने गरी काम गर्ने प्रतिबदाता जनाऊ शर। प्रतक्षे निर्वाचित मंदल एक निर्वाचित मंदल एक थार। पहिलो पचक मंत्री बने का हुन।